एक तारीख एक घंटा का अभियान रविवार को धनबाद में तेज बारिश के बीच चला। IIT ISM हो, रेलवे हो, धनबाद नगर निगम हो, भाजपा पार्टी हो या अन्य कोई संस्था, सबों ने इस कार्यक्रम में हिस्सा लिया। रेलवे के कार्यक्रम में सांसद पशुपतिनाथ सिंह, DRM सहित अन्य शामिल हुए। IIT ISM में डायरेक्टर सहित 500 से अधिक टेक्नोक्रेट हिस्सा लिया। इधर इन कार्यक्रमों से अलग हटकर तेज वर्षा ने के बीच ग्रीन लाइफ झरिया एवं यूथ कॉन्सेप्ट के संयुक्त तत्वाधान में वायु प्रदूषण के खिलाफ झरिया में पद यात्रा निकाली गई। इस पद यात्रा में लोगों ने हिस्सा लिया। वर्षा के बावजूद लोगों के उत्साह में कमी नहीं देखी गई। पदयात्रा में शामिल लोग हाथों में तख्तियां लिए हुए थे, कह रहे थे, मेरी सांसें मेरा हक, स्वच्छ हवा की है दरकार, रहम करो सरकार, तरक्की की क्या घड़ी, प्रदूषण झरिया में बढ़ी, नेता अधिकारी शर्म करो, मौत की बारिश बंद करो, हवा नहीं जो शुद्ध मिलेगी कैसे फिर सांस चलेगी, जैसे नारे लिखे हुए थे और लोग आक्रोशित थे। झरिया चिल्ड्रन पार्क में महात्मा गांधी की प्रतिमा के नीचे पदयात्रा में शामिल लोगों ने शपथ ली, जब तक झरिया में धूलकण की बारिश बंद नहीं होगी संघर्ष जारी रहेगा। निर्णय हुआ कि 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के दिन झरिया चिल्ड्रन पार्क में महात्मा गांधी की प्रतिमा के नीचे पदयात्रा में शामिल लोग धरने पर बैठेंगे। ये बात तो सच है कि झरिया सहित कोलियरी इलाके में प्रदूषण का खतरा लगातार बढ़ रहा है। ये एक घंटे एक दिन के अभियान से कुछ बात बनने वाली नहीं है, इसके लिए सतत प्रयास की जरूरत है। वैसे ग्रीन लाइफ झरिया और यूथ कॉन्सेप्ट प्रदूषण के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है। समाज के लोगों का भी उन्हें सहयोग मिल रहा है। कोयलांचल की जमीन में लगी आग से जो प्रदूषण हो रहा है वो हवा, पानी और जमीन को प्रदूषित कर रहा है। इसे निकालने वाले धुएं में कार्बन, नाइट्रोजन और सल्फर जैसी जहरीली गैस होती है, जो पार्टिकुलर मैटर के साथ मिलकर फेफड़े और त्वचा के रोगों का कारण बनती है। लोग ये भी कहते हैं कि प्रदूषण के कारण झरिया में बीमारियां बढ़ रही हैं। धनबाद से ब्यूरो रिपोर्ट।